ये रिक्शा देख रहे हैं, प्लांट से भरा हुआ है। तो मैं प्लांट्स की शॉपिंग ज़्यादातर अपने घर के बाहर ही कर लेती हूँ। ये सोच कर कि मुझे कहीं जाना भी नहीं पड़ता है, रीज़नेबल रेट भी मिल जाते हैं। और ये गरीब जो कि गली गली पौधे बेचते हैं, इनसे लेना मुझे बहुत ठीक लगता है, इनका भी कुछ फ़ायदा हो जाता है। मैं डेली या कभी-कभी थोड़ी-थोड़ी शॉपिंग ही करती हूँ, Planter का अरेंजमेंट करती हूँ, ग्रो कर लेती हूँ, फिर ज़रूरत के हिसाब से पौधे लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Planter का इंतज़ाम अपने ही किचन से, और प्लांट मैंने उनसे दो लिए हैं। एक है ये Coophia का प्लांट और दूसरा हमारा ये मिनी चांदनी, रेड चांदनी, जिसको हम जटरोफा भी कहते हैं। लेकिन आज हम repotting करेंगे इस Coophia के प्लांट को। तो आप इसमें देख सकते हैं कि मिट्टी कितनी सूख गई है। कल शाम को मैंने लिया हुआ था, शाम में पानी भी दिया था, लेकिन इसको पानी बहुत ज़्यादा चाहिए। नमी हमेशा रहनी ही चाहिए प्लांट में, तभी ये प्लांट अच्छे से ग्रो करते हैं और हरे भरे रहते हैं। इसकी जड़ें काफ़ी एक्स्ट्रा हैं तो हम जल्दी से रिपोर्ट कर लेते हैं, क्योंकि कहीं गर्मी से और उन जड़ों में हवा लगने से वो ख़राब ना हो जाए। उसी के लिए मैंने Planter ख़रीदा नहीं है। अपने किचन से एक ऐसा वेस्ट डब्बा हम लेकर आए हैं, एयर टाइट डब्बा था, ढक्कन हमने हटा दिया, ड्रेनेज होल इसमें हमने बना लिए हैं और आसपास हैंग करने के लिए चार ड्रेनेज होल और बनाए हैं। तो मिट्टी ना निकले, सिर्फ पानी निकले, इस वजह से मैंने इस पर फैब्रिक रख दिया है। और किचन से ही वेस्ट हमने इसमें लेकर भर दिया हुआ है, जो कंपोस्ट बनाएगा नीचे नीचे। अब हम इसके ऊपर मिट्टी भर देते हैं और ये मिलाएंगे हम वर्मी कंपोस्ट। लेकिन क्योंकि काम बिल्कुल फटाफट करना है तो हम मिट्टी इसी में भर कर लाते हैं और फिर उसके बाद मिक्स करेंगे इसमें कंपोस्ट और भी बहुत सी चीज़ें। तो मैं मिट्टी मिलाकर लाई हूँ और उसमें सैंड भी मिली हुई है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का ही रेशियो है। अब हम इसमें ये वर्मी कंपोस्ट मिलाते हैं। ये सिर्फ वर्मी कंपोस्ट नहीं होती है, इसमें पोटाश नीम खली भी मिक्स होती है। अपने काम को जल्दी और आसानी से करने के लिए मैंने इसी Planter में सब मिक्स कर दिया है। अब हम इसको देने वाले हैं फंगिसाइड, जो किचन से ही लेकर आई हूँ, वो है वन स्पून टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी। इसको मिलाने से फंगस नहीं लगती है, बल्कि इसके यूज़ से एंटीसेप्टिक होती है ना ये, तो प्लांट्स पे कोई भी कीड़े का पेस्ट अटैक भी नहीं होता है। मिट्टी में भी फंगस नहीं लगती है, जिससे प्लांट्स मरते मरते भी बच जाते हैं। तो हल्दी को ज़रूर यूज़ करना चाहिए।
ये देखिए रूट बाउल इसका, पहले तो ये हमारे Planter में आने वाला नहीं है, दूसरा इसकी एक्स्ट्रा रूट बहुत ज़्यादा है तो हम इसको ट्रिम करने के बाद ही लगाने वाले हैं ताकि हमारे Planter में ये सेट हो जाए और हमें जल्दी जल्दी repotting दोबारा ना करना पड़े। प्लांट बेचारा काफ़ी सूखा सूखा लग रहा है, इसलिए मैंने नहीं रखा है। जल्दी से लगाते हैं, जल्दी से इसको पानी देते हैं ताकि ये ठीक हो जाए। तो मैंने एक्स्ट्रा मिट्टी इस ग्रो बैग में ही निकाल लेनी है और उसमें इतना स्पेस बना लेना है कि प्लांट का रूट बाउल उसमें एडजस्ट हो जाए, वो भी बिल्कुल स्ट्रेट। इसकी एक्स्ट्रा रूट जो मैंने ट्रिम की है, इससे कोई दिक्कत की बात नहीं है, प्लांट्स पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। और इस रूट्स को हम चाहें तो इस Planter के नीचे भी डाल सकते हैं या ग्रो बैग में रख देंगे। तो रूट बाउल को मैंने बिल्कुल एडजस्ट कर दिया है, स्ट्रेट रख दिया है। अब हम इसके साइड साइड से जो ग्रो बैग में हमने मिट्टी भर दी थी, इसीलिए भरी थी कि हमें डालने में, इसमें भरने में आसानी हो। तो बस इस तरह से रोटेट करते हुए आप चारों तरफ मिट्टी को फैला दीजिए और टैप करते हुए उसको या फिर प्रेशर से दबाते हुए ठीक से बैठा दीजिए मिट्टी को। मिट्टी का लेवल पर होना बहुत ज़रूरी है। अब हम इसको देंगे पानी। Coophia plant को आप अभी ले सकते हैं, ये पेरेनियल प्लांट होता है, पूरे साल आपके पास रहेगा। विंटर्स में बस फ्लावरिंग कम हो जाती है, लेकिन हार्डी प्लांट है, इसलिए आप इसको अभी लेकर लगा सकते हैं। फ्लावरिंग के लिए इसको सनलाइट की ज़रूरत रहती है, लेकिन अभी इतनी तेज़ गर्मी है तो इसको गर्मी में नहीं, आपको सेमी शेड में रखना होगा। तो अब समर सीज़न में ये अच्छे से आपकी बालकनी पर चल जाएगा, लेकिन बालकनी पर रोशनी अच्छे से होना चाहिए। और अगर सुबह की और शाम की थोड़ी धूप मिल जाती है तो Coophia के लिए बहुत अच्छा होता है। repotting तो शाम को करना चाहिए, लेकिन प्लांट सूख रहा था तो मैंने सुबह के टाइम में कर दी है और इसको अभी शेड में ही रखेंगे। थोड़ी देर बाद हम इसको दिखाते हैं। तो अब थोड़ी देर बाद देखिए कितना मुरझाया मुरझाया सा Coophia का ये प्लांट था, लेकिन अब धीरे धीरे ये पानी पड़ते ही हरा हो रहा है और इसके फूल जो मुरझाने लगे थे अब फिर से थोड़े थोड़े से खुल रहे हैं। और ये तकरीबन मैं एक घंटे बाद शूट करके आपको दिखा रही हूँ। और अभी ये थोड़ा ही खुला है, अभी तो ये और ग्रीन होगा, तब हम आपके साथ फिर कभी शेयर करेंगे। तब तक के लिए आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब कर लेने से कोई पैसे या कोई चार्जेस नहीं पड़ते हैं, लेकिन अच्छे अच्छे वीडियोस आपको फ्री में मिल जाते हैं और कुछ नॉलेज भी मिल जाती है। गार्डनिंग से प्यार हो जाता है, गार्डनिंग करने लगते हैं। तो फिर अल्लाह हाफिज़।